जहें डिफेंस लवर्स, स्वागत है आप सभी का डिफेंस ग्यान सरीस के एक बेहदी फ्रेश एपिसोड में आज के एपिसोड में हम बात करेंगे मेन बैटल टैंक्स के बारे में एक ऐसा वैपन प्लेटफॉर्म जो कि आज भी दुनिया भर की आर्मी इसके लिए बेहदी महत्वपुन भूमी का निभारा है और जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि वर्तमान समय में इंडिन आर्मी भी तीन अलग लग तरह के बैटल टैंक्स को आपरेट करती है जिनमें एक है भारत का स्वरी सी अर्जुन टैंक, दूसरा है T-90 भीश में और तीसरा है T-72 अजे और अब तो सीमाओं पर बदलती भी स्थिती को जानमे रखते वे भारत लाइट टैंक्स को भी विक्सित कर रहा है लेकिन कि आब ये जानते कि 1947 से लेकर अभी तक भारत वर्तमान समय में इस्तिमाल होने वाले तीन अलग लग तरह के टैंक्स को आपरेट कर चुका है तो आज के एपिसोड में हम आपको उन सभी टैंक्स के बार में बताएंगे चुकि 1947 से लेकर अभी तक भारती सेना द्वारा इस्तमाल किये गए हैं So without wasting any time, let's begin तो 1947 में स्वतनतता के साथ जब भारत का विभाजन हुआ तो उस विभाजन के साथ जो 1947 से पहले एक massive British Indian Army थी तो वो भी दो हिस्सों में बढ़ गई एक Indian Army, दूसरा पाकिस्तानी Army और इसी के साथ Indian Army को Britishers द्वारा इस्तमाल किये जाने वाले कई अलगलग variety के टैंक्स भी विरासत में मिले और जिसमें से पहला नाम है M5 Stuart और जो ये M5 Stuart टैंक था तो ये World War II में इस्तमाल किये गए M3 Stuart टैंक का एक improved version था जोकि 1942 में Britishers को सप्लाई किया गया और इस टैंक को बनाया था US ने और 1947 में स्वत्तंतरता हासिल करने की साथ ही Indian Army ने British Indian Army से काफी अच्छे कासे संख्या में M5 Stuart टैंक को लिया था और क्या आप जानते कि ये सबसे highest altitude है चांस ता किसी भी battle टैंक को operate किया गया है और एक interesting fact ये भी है कि ये M5 Stuart एक light टैंक था और इस टैंक ने भारत के लिए द्रास और कारगिल जैसे महत्तपून छेत्र को जीत कर 1947-48 के इंडो पाकिसन वार में एक बेहदी महत्तपून भूमी का निभाई थी इस टैंक का जो प्रमुक हत्यार था तो वो था 147 rounds के साथ इसकी 37 mm की main gun और इसके अलावा सेकेंडरी आर्मामेंट के तौर पर इसमें 7.62 mm की browning machine guns को भी equipped किया गया था इसका जो engine था वो 220 horsepower को produce कर सकता था और इस टैंक का बजन केवल 15 ton था इसे driver, loader, gunner और commander के साथ 4 लोगों का crew आपरेट करता था और आप ये भी कह सकते हैं कि इस टैंक ने शुरू में हमको इस बात का एहसास दिला दिया था कि अगर high altitude warfare में टैंक का इस्तमाल करना है तो वहाँ पे इसके जैसे light tanks कितनी महत्तपुन भूमी का निभा सकते हैं और अब आप देखी रहें कि अब हमें दुबारा से कैसे light tanks के जरुवत काफी महसूस हो रही है खास करके लद्दाक में और खेर हम बढ़ते हैं अपने अगले tank की दरब चूकि है M4 Sherman तो ये भी World War 2 के एक बहुत ही iconic tank था और Shermans Second World War के दौरान सबसे ज़्यादा produce किये गए Allied tank में से एक था और ये tank West countries के लिए बिल्कुल वैसा ही था जैसे कि उस समय सोवेट्स के लिए उनका T-34 और British Army इस tank को काफी अच्छे खासी संख्या में operate करती थी और इसे वज़े से 1947 के बाद ये Shermans भारत और पाकिसान दोनों को विरासत में मिले थे और ये M4 Shermans भी US Horizon के ही tank थे और जो कि medium tank के कैटेगरी में आते थे अलग कि ये tanks Indian Army के service से कब रेटायर हुए तो उसकी कोई exact information तो नहीं है लेकिन इस बात के information जरूर है कि ये tanks 1961 के operation विजय है जो कि गोवा में पुर्तगाली को खिलाफ था और 1965 के इंटो पाकिसान वार के अलावा 1971 के बंगलदेश लिबिशन वार में भी इस्तमाल हुए थे आलग कि 1971 वाले वार में इन Sherman tanks के कुछ upgraded variant इस्तमाल के गए थे जिसमें भारत ने इन M4 को फ्रांस के 75mm की CN-7550 वाली cannon और को सोवेट्स की 76mm वाली D85 cannon के साथ locally modify किया था तो इसलिए आप कहा सकते हैं कि ये जो tanks हैं ये 1947 से 1971 तक इंटिन आर्मी की सर्विस में बने हुए थे और इसमें तक पाकिसान भी ये वाले tanks इस्तमाल कर रहा था लेकिन तक पाकिसान को US से M48 pattern जैसे advanced tanks भी मिल चुके थे बागि शर्मन tanks के main armament में 75mm की gun थी और जबकि secondary armament के तोर पर 0.50 caliber की browning machine gun और 2.30 caliber की browning machine gun भी थी और बागि जो भारत ने इनको locally modify किया था तो वो और भी powerful guns के साथ थे बागि जैसे के हमारे पड़ों से थे इस पाकिसान को US से advanced tanks मिलने शुरू हो गे थे और इसे बज़े से भारत कोई महसूस हुआ कि उन्हें advanced tanks की जरुवत है और यहां से entry हुई इंडिर आर्मी की service में centurion tanks की जो कि उस समय के one of the most advanced western tanks में गिरे जाते थे और इन tanks को भारत ने UK से लिया था हाले कि 1965 की इंडो पाकिसान वार के दौरान भारत के जो अधिकते tank fleet थी तो उसमें पुराने M4 Sherman tanks और M3 Stuart light tanks थे लेकिन तब तक भारत के पास centurion tanks भी आ चुके थे और इन tanks ने 1965 की इंडो पाकिसान वार और 1971 के बंगलदेश liberation war में बेहती महत्तपुन भूमी का निभाई थी और centurion एक ऐसा tank था जो worldwide combat proven था और इसने इसरेल अरव वर्स के दोरान भी अपने आपको साबित करके दिखाया था और तब ये इसरेली आर्मिर की backbone की तरह भी था और फिजब 1965 में भारत और पाकिसान की बेच युद्ध हुआ तो इस युद्ध में इन centurion tanks ने पाकिसान क countless pattern tanks को destroy किया है और वहीं से इसको एक नया निकनेम भी मिला pattern killer और केवल 1965 भी नहीं बलकि 1971 में भी बसंतर की लडाई में भारत के परम वीर 2 लैफिर और अरुन खितरपाल की कमांड में पूना होर्स के इनी centurion tank ने अकेले पाकिसान के 8 pattern tanks को destroy किया था और कि आप जानते हैं क centurion tank के एक निकनेम भी है और वो है farmagusta और यह farmagusta नाम उस town के नाम पर रखा गया है जो कि साइप्रिस के eastern coast में है जहां पे late 1940s में पूना होर्स station थी बागि centurion tanks 87 mm की main gun के साथ एक cube थे और जबकि इसके बाद की कुछ variants 105 mm की main gun के साथ upgrade भी किये गए थे जो कि आज के कई modern tanks में अलड़ी इस्तमाल हो रही है यसे की leopard और abrams की बाखे के early version बागि centurion tanks में rose royce का meteor engine लगावा था जो कि 650 horsepower को produce करता था और इस tank का वजन था लगभग 51 tons बाखि इस list में बगला नाम है French origin के AMX 13 light tanks का अलकि यह जो टैंक्स ने इंडिर आर्मी के service में exactly कौन से एर में इंड माल हुए थे जब इन्हें चुसूल तक air lift किया गया था और इसकी अपने आप में एक बहुती दिल्चस्प स्टोरी है कि इंडिनेर फोस ने कैसे इतने सारे challenges उने के बावजूद भी इन टैंक्स को चुसूल तक air lift कर दिया था और इन टैंक्स ने 1965 के इंडो पाकिसान वार में भी बेहर्दी महत्पूर्ण भूमी का निभाई थी और खास करके चम जॉर्जन वाले सेक्टर में बाकिस टैंक को 75 mm की SA 50 rifle gun से एक क्यूट किया गया था और इसमें secondary armament के तौर पर 7.62 mm की coaxial machine gun भी थी और इसका जो engine था वो 250 horsepower को produce करता था और इस टैंक का वजन केवल 14 टन था और वजन में इतना हलका होने के वज़े से इसे एक नया nickname भी मिला था और वो था jumper tank और अगर आप इस वीडियो को यहां तक ध्यान से देख रहे हैं तो आपको समझ मया होगा कि 1947 के बाद से भारत ने बिटिस और फ्रेंच टैंक का काफी सितमाल किया लेकिन आजाद से 2009 तक इंडिन आर्मी की सर्विस में बना रहा और PT-76 एक सोवेट उरिजन का MPBS लाइट टैंक था और इसे वज़े से इस टैंक का पूरा नाम Floating Tank 76 था इन लाइट टैंक को सोवेट उनियन से भारत ने 1962 में लिया और शुरुवात में 178 टैंक और किये गए थे और यह और 1971 में तो इंडिन आर्मी की सुपेरियर टैक्टिक्स के साथ इस PT-76 ने संख्या में कम होने के बावजूद भी पागसान की M24 चाफी लाइट टैंक पर अच्छे खासी बड़त बनाई थी और अपने आपको सुपेरियर साबित करके दिखाया और इन टैंक की सुपेरियर पागसानी सेना को बहुत बड़ी कैस्वल्टीज हुई थी इस बैटल में आठ पागसानी M24 चाफी टैंक्स दिस्ट्रॉय कर दिये गए थे इन को कैप्चर भी किया गया था जबकि इसमें भारत ने अपने केवल दो ही PT-76 टैंक को खोया या था कि 1968 में पागसान ने भी इ 5060 राइफल गन से एक्क्यूट किया गया था और वो भी 7.62 mm की को एक्सियल मशीन गन के साथ इनको पावर देने के लिए इसमें V6 टाइप डीजल इंजन लगावा था जो की 240 होर्स पावर को जेनरेट करता था और यह रोड पर 44 किलोमेटर पर आर और पानी पर 10 किलोमेट 6 टैंक्स प्रोड्यूस किये गए थे इन टैंक्स के बाद फिर भारत ने T-54 और T-55 को भी लिया जो कि 1964 से 2011 तर इंडियन आर्मी के सर्विस में बने हुए थे और इंडियन आर्मी के सर्विस में इस्तमाल होने वाले सोवेट उरिजन के पहले में बैटल टैंक्स थे और जि जल्दी आर्मी को भी इन सोविट मशिन को टेस्स करने का अफसर भी मिला जब 1971 के बंगरदेश इलिविशिन वार में जब भारत ने T-54 और T-55 को काफी बड़े पैमाने पर इस्तमाल किया और इन T-55 टैंक्स की दुश्मन टैंक के साथ मुलाखाद सबसे पहले 22 दमेंबर 1971 272 गरिपूर की एरिया में हुई थे, और उस एरिया में भारत के T-55 ने पागिस्तान के 3 M-24 चाफिट टैंक्स को डिस्त्रॉई किया था और फिर 10 और 11 दिसमबर को नयनाकोट की लड़ाए में भी भारत के T 55 ने पाकेसन के 9 M47 और M48 टैंक्स को डिस्ट्रॉई किया और वो भी अपनी तरप बina कोई लॉस लिए युक्रियन वार में इस्तमाल करने के लिए और जबकि इंडिन आर्मी ने सोवेट यूनियन, चेकोसलोवाकिया और पोलेंट से इस टैंक की 1700 से भी अधिक यूनिट्स के लिए ओर दिये थे और फिन 1990s में टैंक्स को modernize भी किया गया और जो last T55 टैंक था वो 2011 में आर्मी के active service से phased out हुआ अब अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि आर्मी ने तो 1700 टैंक्स के orders दिये थे तो फिर तो अभी बहुत सारी संख्या में टैंक्स आलिडी मौझूद भी होंगे तो बताते कि वो टैंक्स अभी इस टोरिज में रिजर्व के तोर पर रखे गए और कुछ T55 के जो टारेट्स हैं वो LOC के साथ aesthetic defense के लिए भी इस्तिमाल किये जाते हैं और बाके इसके बाद इस list में जो अगला नाम है वो है विजियंता main battle tanks का जोकि 1963 से 2008 तक इंडिन आर्मी में अपनी service दे चुके हैं और इस tank के बारे में आपसे जानते होंगे कि विजियं था यफि विकर्स main battle tank शुरुआत में UK में विकर्स M. Strong द्वारा विक्सित किया गया था और इसे मुख्य रूप से export purpose के लिए विक्सित किया जा रहा था लेकिन इसे कभी भी UK के आर्मी ने इस्तिमाल नहीं किया और फिर 1963 में इसकी करीब 80 units डिरेक्टली UK से भारत में इंपोर्ट की गई थी और फिर बाद में जाकर 1965 तक भारत ने इन टैंक्स को इस्थानी तोर पर लाइसेंस के तहट भारत में ही प्रोड्यूस करना है स्टार्ट किया और आप ये भी कहाज़ता है कि इंडिन आर्मी के सबसे पहला स्वधिसी टैंक भी है और जिसका बाद में नाम बदल कर विकर से विजिन्ता रखा गया और चुकि 1965 की इंडो पाकिसान वार के दोरान ये विजिन्ता पूरी तरह से कॉमबेट के लिए तयार नहीं था तो उसलिए इस दोरान इसने बहुत ही लिमिटेड एक्षिन देखा लेकिन 1971 के बादादेश लेबरेशिन वार में विजिन्ता को अपने आपको साबित करने का अफसर जुरूर मिला था और जोरान इसन फ्रेंट पर ये अपने फुल पोटेंशल पर इस्तमाल किया गया और लेफिनेंट जेनरल जगजी सिंग अरूला की कमान के तहट 8th, 28th और 57th डिविजन ने इन विजिन्ता टैंक से लेसोकर ब्लिट्स ग्रेक रणती को उप्यूग करते हुए पूरी पाकिस्तान में भारती हमले का निर्थित्व किया था बागी जो भारत में बना विजिन्ता माक 1 था उससे एक्क्यूप किया गया था L7A2 105mm की में गन से और बागी इसमें 12.7mm की को एक्सिल मशीन गन भी लगाई गई थी 1000 राउंड के साथ और 1986 तक करीब 200 विजिन्ता टैंक भारत में स्थानी तौर पर प्रोड्यूस किये जा चुकी थे लेगर निमिसे कुछी टैंक थे जिनको माक 1A स्टैंडर्ड में मौडिफाई किया गया था जबकि पहले ही हो जना थे कि करीब 1100 विजिन्ता टैंक को अपग्रेट किया जाएगा और फिबाद में टैंक को माक 2 स्टैंडर्ड में भी मौडिफाई किया गया जिसमें इन्हें कई सारे इन्हेंस्मेंट्स के साथ मौडन फायर कंट्रोल सिस्टम्स भी मिले और कुछ special variants तो विजिन्ता के चेसिस से बने थे और जो इसका सबसे significant variant था वो था Catapult SPA जिसमें Soviets के M46 field gun माउंट की गई थी बाकि 2008 तक सारे विजिन्ता टैंक आर्मी के सर्विस से T-72M टैंक से replace कर दिये गए थे अब बाकि इनमेंसे कुछ टैंक सभी भी T-55 की तरही LOC पर static defense mechanism के लिए भी इस्तमाल होते है और बाकियों को reserve के तोर पर store करके रखा गिया है और फिसके बाद नंबर आया modern tanks का जिसकी शुरुबात होई 1981 में जब T-72M को choose किया गया और 1982 में आर्मी के सर्विस में इस अबसे powerful tanks भी है जो की कई अलग-लग variety के rounds fire कर सकते है और सी बीच DRU ने अर्जुन नाम के स्वधिसी main battle tank को भी विक्सित किया जिसके करीब 124 Mark 1 वाले version आर्मी operate कर रही है और इसके upgraded version जिसे हम जानते हैं अर्जुन Mark 1A के नाम से यानि की future ready combat vehicle जो की AIJC advanced technologies के साथ आएगा और इस अबके लावा high altitude warfare के लिए आर्मी 350 light tanks को भी खरीद रही है और बाकि ये था 1947 से लेकर अभी तक इंडियर आर्मी में इस्तेमाल हुए अलग-लग battle tanks का इतिहास उमीद आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूड करें कोई भी सुझाव या सवाल हो तो उसके लिए comment section open है और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूड करें हम जलनी मिलेंगे एक नई एपिसोड के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत